नमस्कार दोस्तों, तो भाई देखिए आज जो कटिंग करी थी ना तुलसी के plant दिखा देती हूँ। इसके भी बड़े बड़े पत्ते थे और इसमें देखिए काफ़ी सारी ब्रांचें आ गई हैं। तुलसी की हमें कैसे केयर करनी है मैं तो जैसे करती हूँ आपको बता देती हूँ। देखिए आज मैं इसमें कोई फर्टिलाइज़र मिलाऊंगी और वो आप पूरी वीडियो देखना। बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है इनकी और नई तुलसी है ये जो अभी बरसात में उगी है। इससे पहले भी मैंने वीडियो डाली थी और ये कहीं अलग अलग दूसरे गमले में उगी हुई थी, तो मैंने इनको अलग अलग गमले में फिर लगाई थी। कुछ ये छोटे गमले में है और ये बड़े गमले में है। तो देखिए इनकी आज कटिंग करूँगी। ये इस तरीके से बड़े बड़े पत्ते हो रहे हैं और पहले इसकी सिंगल थी इनकी तरह जैसे ये है, तो आज इसकी यहाँ से कटिंग कर देती हूँ। देखिए आप देख सकते हैं इतनी इसकी ऐसे तोड़ दूँगी ऊपर से ये, और उससे ये बहुत अच्छे से भर के आएगा गोलाई में। और ये जितने बड़े पत्ते हैं ना धीरे धीरे मैं निकाल लूँगी एक एक दो दो करके। जैसे ही ये बड़े पत्ते इसके कम होंगे फिर इस तरीके से छोटे छोटे से पत्तों में ये भर जाएगी। और आजकल थोड़ा सा मच्छरों का इन पर अटैक हो जाता है बरसात में, तो उसके लिए मुझे अभी इनका स्प्रे करना है। और चाहे पानी डाल सकते हैं ऊपर से आप या स्प्रे करें और गुड़ाई कर दें आप। आजकल तो जैसे बरसात सी है ना तो गीले सी रहती है मिट्टी। तुलसी ग्रो करने का जो सीज़न है ना बरसात में बहुत अच्छी सी, ये तो अपने आप ही हो जाती है, या फिर हम बीज भी डाल देते हैं। नहीं तो जो तुलसी के आसपास plant रखे होते हैं ना उनमें ही बहुत सी ऐसी तुलसियाँ जम जाती है। वही ये सारी तुलसियाँ हैं जो मैंने अलग अलग करी, क्योंकि पूरे साल फिर हमारे पास काफ़ी तुलसी रहेंगी। अब मेरे पास कम से कम ये दस बारह तुलसी हो गई हैं इस तरीके से। तो मैं सभी को इनको घना कर दूँगी अच्छे से, और जैसे ये थोड़ी सी मजबूत सी होंगी ना फिर बाद में इनमें एक बार फिर कटिंग करूँगी अच्छे से। अभी तो मैं इनके ऊपर ऊपर से ये तोड़ रही हूँ टहनी, जैसे ये अब इसकी है तो इस इस तरीके से इसको यहाँ से, तब तक हम इनकी इस तरीके से कटिंग नहीं करेंगे ना ऐसे, तो ये बढ़ेंगी नहीं ढंग से। और ये देखिए ये पहले मैंने इसकी कटिंग करी थी, इसमें भी बीज आया हुआ है। अगर आपको रोकना है इसको रोक सकते हैं, नहीं तो इनकी भी यहाँ से कटिंग करते रहें। तो ये एक तुलसी ये है, बरसात में तो बहुत अच्छी हो रही है और गर्मियों में इस बार अच्छी रही है मेरी तुलसी, इतनी गर्मी होने के बाद भी, क्योंकि थोड़ी थोड़ी केयर करते रहो ना तो तुलसी हमारी बहुत अच्छे से चलती है। तो आज मैं इसमें कुछ फर्टिलाइज़र डालने वाली हूँ।
देखिए जितनी भी तुलसी है अब मैं इसमें ये मिलाने वाली हूँ। ये चाय की पत्ती है, आप फ्रेश भी ले सकते हैं और जो हम यूज करते हैं उसको भी ले सकते हैं। अच्छे से उसको जो चीनी ना हो उसमें, बिल्कुल भी मीठा ना हो, नहीं तो चींटियाँ लग जाती हैं। तो इसको जो है पानी में मिला के ना हल्दी को इस तरीके से मैं एक कटोरे से मैं घोल लूँगी इसको। और आजकल मच्छर बैठ जाते हैं तो देखिए इस तरीके से पत्ते लटक जाते हैं, जैसे ये लटका हुआ है ना इसका, इस पे मच्छर बैठ के और यहाँ से इसकी ऐसे हो जाती है, देखिए कैसे लटक गया। तो धीरे धीरे अगर इसका हम कुछ ट्रीटमेंट नहीं करेंगे ना तो ये जो है तुलसी पे फिर पत्ते इस तरीके से काले काले से मच्छर बैठ जाते हैं, उनसे हो जाता है ये काले मच्छर करते हैं ये काम। और ज़्यादातर आजकल तुलसियों पे ये देखिए बैठ रहे हैं, जैसे आपको दिखा देती हूँ कितना ये पत्ते पे कितने सारे मच्छर बैठे हुए हैं। तो इनका जो हमें सिंपल सा ही है फार्मूला, इसको तो देखिए यहाँ से मैं कट कर दूँगी क्योंकि इस पे से निकल निकल के ये दूसरे उस पर बैठेंगे। और इससे फिर हम थोड़ा सा या तो देखिए बोतल में जा डाल के स्प्रे कर दें, या हम हाथ से भी ऐसे कर सकते हैं हल्दी के पानी को इस तरीके से। सभी जितनी भी तुलसी है ना हमारी, वो मैं सारा काम इस तरह से करूँगी। आज ना अभी धूप हो रही है तो कैमरे में मुझे ढंग से दिखाई नहीं दे रहा अच्छे से, तो मैं इस तरीके से डाल दूँगी सारे पत्तों पे हल्दी का पानी। और इससे क्या होगा कि मच्छर नहीं बैठेंगे और उससे हमारी तुलसी भी जो है ख़राब नहीं होगी। और जो चाय की पत्ती है ये और ये इस तरह से मिक्स करके ना इसको भी हम पानी में मिला के इस तरीके से और खाद की तरह हम थोड़ा थोड़ा सा सभी तुलसी में डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो एक तो ये बहुत अच्छे से होंगी और मिट्टी में जो कीड़े वीड़े होते हैं ना वो भी तुलसी को जो है ना बचा देंगे। जितनी भी तुलसी हैं मेरे पास उसमें मैं इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा सा कभी कभी महीने में पंद्रह दिन में कर देती हूँ। तो ये जो दे, देखिए आप बैठे हुए हैं ना मच्छर, इनको तो सबको आप इनको निकाल ही देना चाहिए। तो भाई सिंपल सा ही तरीका है, मैं ज़्यादा कुछ ऐसा एक्स्ट्रा नहीं करती। तो अभी छत पे आई थी हल्दी लेके, मैं कहा चलो पौधों में ना डाल देती हूँ। मैंने सुबह देखे थे कि काफ़ी सारे मच्छर हो रखे हैं ये इस तरीके से, तो ये सारे निकाल दूँगी मैं अब धीरे धीरे। और इसका हल्दी का इस पर स्प्रे भी कर सकते हैं। और स्प्रे बोतल में हल्दी डालते हैं ना तो वो फिर छेद बंद हो जाते हैं, इसलिए मैं पानी में घोल के ही डाल देती हूँ। तो जितनी और दूसरी तुलसी है ना उनमें भी मैं ये घोल डाल दूँगी, तो सारा बिल्कुल एकदम फ्रेश रहेंगी सारी तुलसी। और जो आप देख सकते हैं ये रखी है, ये भी है, और छोटी छोटी काफ़ी सारी तुलसी हैं जो मेरे पास, मैं इसी तरीके से सबकी जो है ना केयर करती हूँ।
देखिए ये भी मैंने जब कटिंग करी थी ना, आपको दिखाई थी, तो इस तरीके से इसके पत्तों पे भी ना मैं ये डाल दूँगी, तो ये मच्छर बिल्कुल नहीं बैठेंगे। और ये तो पानी अगले दिन जब पानी डालेंगे ना तो सारा साफ़ हो जाएगा। और इसकी जड़ में हल्दी का जो ये पानी है, ये इससे चींटियाँ वींटियाँ भी नहीं लगती और पौधे हैं ना हमारे बिल्कुल ख़राब नहीं होते। तो भाई मैं तो ऐसे ही करती हूँ अपने plant पे, और सारी तुलसी बिल्कुल बहुत सही रहती हैं। देखिए एक तुलसी ये है और इस पे भी इसी तरीके से ये जो मच्छर से हो रहे हैं ना, ये सारे मैं निकाल दूँगी, नहीं तो ये बहुत ही वो करते हैं पौधे को ख़राब। तो ये मैं इस तरीके से सारी ही तुलसियों में डाल दूँगी और थोड़ा सा ज़्यादा घोल के जो बड़ी तुलसी हैं उन पे भी सब पे ही, तो जगह जगह मैंने रखी हुई है तुलसी। आजकल काफ़ी हो गई थी ना, ये देखिए बरसात में काफ़ी तुलसी हो गई थी और ये भी अब बिल्कुल सही हो गई है। इस पर काफ़ी मच्छर चिपक गए थे और इसी तरीके से हल्दी का पानी डाल के ही मैंने इसको सही किया है। तो आज की यही वीडियो थी और चलते चलते फूल दिखा देती हूँ। देखिए गार्डन में खूब अच्छे फूल खिले हुए हैं, ये सब गुड़हल के फूल हैं और देखिए रोज़ फूल खिलते हैं तो मन होता है कि आप सबको दिखा दूँ। ये देखिए ये येलो कलर का गुड़हल है, इस पर रोज़ खूब खिल खिल रहे हैं आजकल। तो केयर की वीडियो आप चैनल में देख सकते हैं। और ये सब जो रेड कलर के गुड़हल हैं इधर, इनकी वीडियो मैं ज़्यादातर डालती रहती हूँ और सारा कुछ आपको बताती रहती हूँ, शेयर करती रहती हूँ मैं क्या इनमें डाल रही हूँ आजकल। और इसी तरीके से देखिए फूलों का आप भी आनंद लीजिए। और ज़्यादा जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप नए जुड़े हैं तो। सिंपल सा ही काम होता है गार्डन में मेरा और काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो देखिए ये सब फूलों वाले plant हैं और एक सा ही फर्टिलाइज़र डालती हूँ इनमें मैं ज़्यादातर बना के। तुलसी में तो ज़्यादा फर्टिलाइज़र मैं डालती नहीं हूँ, सिर्फ हल्दी वाला पानी ही डालती हूँ। और जो ये फूलों वाले जो plant हैं इनके जो फर्टिलाइज़र है वो मैं आपको सबको शेयर करती रहती हूँ। तो आज की यही वीडियो थी।